हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप की मदद से अपना या फिर किसी और का निवास प्रमाण पत्र ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं घर बैठे, वो भी फ्री में दोस्तों, और आप घर बैठे ही डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आप सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। वीडियो अगर जो आपको पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों मैं एक बात आपको बता देता हूँ, जिनका आप निवास प्रमाण पत्र ऑनलाइन करेंगे दोस्तों उनका फ़ोटो जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ, उनका फ़ोटो दोस्तों और उनका आपका आधार कार्ड अपने कंप्यूटर में पहुँचा लेना, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। उसके बाद ही दोस्तों आप निवास प्रमाण पत्र बना सकते हैं, क्योंकि निवास प्रमाण पत्र में दोस्तों आपका फ़ोटो और आधार कार्ड अपलोड होता है। तो ये दोनों दोस्तों सबसे पहले आप रेडी करके रख लीजिएगा। अब चलिए मैं निवास प्रमाण पत्र ऑनलाइन करना शुरू करता हूँ। निवास प्रमाण पत्र ऑनलाइन करने के लिए दोस्तों सबसे पहले मैं डेस्कटॉप पर आ जाता हूँ, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। उसके बाद दोस्तों आपको अपना कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। चलिए मैं अपना क्रोम ब्राउज़र को ओपन करता हूँ। जैसा कि आप अभी देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने अपना क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इसमें आपको टाइप करना है आर टी पी एस, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। तो चलिए मैं आर टी पी एस लिख कर सर्च करता हूँ। सर्च करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से इसका इंटरफेस आता है, जैसा कि आप अब यहाँ पर देख रहे हैं। उसके बाद दोस्तों जो आपका फर्स्ट में शो कर रहा है लिंक, जैसा कि आपको दिख रहा होगा आर टी पी एस थ्री, इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप इस पेज के अंदर आ जाएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर शुरू में ऑप्शन आपको दिखाई देगा ऑनलाइन आवेदन दें, और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा जाएगा सामान्य प्रशासन विभाग, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आवासीय, जातीय, आय, अगर दोस्तों आप जातीय प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं तो उस पर मैं वीडियो बना दिया हूँ। वीडियो का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर दोस्तों आप इस जातीय प्रमाण पत्र ऑनलाइन करने का वीडियो आप देख सकते हैं। आवासीय दोस्तों हम बनाने के लिए जैसा कि आप देख रहे हैं कि आवासीय कोई निवास बोलते हैं, तो हम निवास प्रमाण पत्र ऑनलाइन करने आए तो मैं निवास पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए इसमें आपको मिलेगा अंचलन स्तर पर, अनुमंडल स्तर पर, जिला स्तर पर। तो ज़्यादातर दोस्तों आपका अंचलन स्तर पर बनता है, यानी कि ब्लॉक लेवल पर ही ऑनलाइन होता है। तो चलिए मैं अंचलन स्तर पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये निवास प्रमाण पत्र का जो भी फॉर्म है फिल होगा वो डिटेल आपको यहाँ पर जैसा कि आप फॉर्म की तरह यहाँ पर खुल चुका है। इसमें ऊपर में देखिए लिखा हुआ है कि निवास प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र। अब देखिए दोस्तों इसमें जो भी डिटेल दिया गया है उसको दोस्तों आपको सही सही फिल करना है। चलिए मैं आपको शुरू से समझाता हूँ कि किस प्रकार से आप डिटेल को फिल कीजिएगा। देखिए सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है जेंडर, आप अपने अनुसार से पुरुष महिला में अपने हिसाब से टिक कर सकते हो। चलिए मैं अपना हिसाब से मैं टिक कर देता हूँ। टिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा पूछा जाएगा अभिवादक। इस पर दोस्तों जब आप क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद दोस्तों इसमें आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा। पहला दिखाई देगा श्री या फिर दूसरा में दिखाई देगा कोई अभिवादक नहीं।
अगर दोस्तों आप अपने नाम के आगे श्री लगाना चाहते हैं यानी कि जोड़ना चाहते हैं तो आप श्री पर क्लिक कीजिए, या फिर दोस्तों नहीं तो आप कोई अभिवादक पर टिक कर दीजिएगा, तो यहाँ पर ये यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नेम पूछेगा, यानी कि जिनका आप निवास प्रमाण पत्र ऑन कर रहे हैं उनका दोस्तों यहाँ पर इंग्लिश में नाम और यहाँ पर आपको हिंदी में नाम टाइप करना है। अब चलिए कैसे टाइप करना है एक बार मैं आपको समझा देता हूँ। इंग्लिश वाले बॉक्स पर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे कि मान लीजिए मेरा नाम है अमन कुमार, तो यहाँ पर जैसे मैंने टाइप किया ए एम ए एन अमन मैंने टाइप किया। उसके बाद दोस्तों मैं अपने कीबोर्ड से स्पेस बटन को प्रेस करूँगा। जब आप स्पेस बटन को प्रेस कीजिएगा तो देखिएगा कि यहाँ पर ऑटोमेटिक में अमन यहाँ पर हिंदी में लिखा गया है। उसके बाद जैसे अमन कुमार है तो मैं आप कुमार लिखता हूँ, जैसे कि यहाँ पर मैं लिखता हूँ कुमार, जैसे कि के यू एम ए आर मैंने लिखा। उसके बाद स्पेस बटन को प्रेस कीजिएगा तो देखिएगा कि आपका हिंदी में यहाँ पर नाम लिखा जाएगा। जैसे कि आपने देखा कि यहाँ पर मैंने इंग्लिश में लिखा अमन कुमार और स्पेस बटन को जब मैंने प्रेस किया तो देखिए यहाँ पर हिंदी में अमन कुमार लिखा चुका है। तो इसी प्रकार से दोस्तों आपको यहाँ पर पिताजी का नाम, माताजी का नाम, अगर दोस्तों आपका कोई हस्बैंड है तो उनका नाम लिख सकते हैं, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, पता यानी कि डिटेल को यहाँ पर आपको फिल करना है, सही सही जानकारी को आपको फिल करना है। अब देखिए दोस्तों जिसमें आपको स्टार दिखाई दे रहा होगा मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि रेड कलर से एक स्टार मारा हुआ है, जिस जिसमें स्टार मारा हुआ है दोस्तों उसको आपको फिल करना ज़रूरी है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर मोबाइल नंबर में स्टार नहीं दिया हुआ है, ईमेल आईडी में स्टार नहीं दिया हुआ है, तो आप चाहें दोस्तों तो दे सकते हैं या फिर नहीं भी दे सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन जो जिसमें स्टार लगा हुआ है उसको आपको फिल करना ज़रूरी है। तो इतना तो आप समझ चुके हैं। अब चलिए यहाँ पर मैं आगे का डिटेल में फिल करता हूँ, तो आप भी दोस्तों कुछ इसी प्रकार से फिल कीजिएगा। जैसा कि दोस्तों आपने देखा कि यहाँ पर मैंने फादर्स नेम, मदर्स नेम को टाइप कर दिया है, तो कुछ इस प्रकार से देखिए यहाँ पर हिंदी में भी लिखा गया है। तो सेम इसी प्रकार से दोस्तों आपको भी काम करना है। आपको दोस्तों अब आगे आना है, अगर दोस्तों आप चाहें तो मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी दे सकते हैं। मोबाइल नंबर दीजिएगा दोस्तों, तो जब आपका यह प्रमाण पत्र बन जाएगा तो आपके मोबाइल नंबर पर मैसेज आ जाएगा कि आपका प्रमाण पत्र बन चुका है दोस्तों। या फिर चाहें तो दे सकते हैं या फिर चाहें तो नहीं भी दे सकते हैं। अब चलिए मैं स्टेट पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर स्टेट को सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको जिला पर क्लिक करना है। जिला में दोस्तों जो भी आपका जिला रहेगा अपने हिसाब से यहाँ पर क्लिक की यानी कि सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको अनुमंडल पर क्लिक करना है, अनुमंडल आपको सिलेक्ट करना है, प्रखंड पर क्लिक करना है, आपको प्रखंड सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको स्थानीय निकाय का प्रकार पूछेगा, यानी कि आप ग्राम पंचायत के अंतर्गत आते हैं, नगर पंचायत के अंतर्गत आते हैं, नगर परिषद के अंतर्गत आते हैं, तो अपने हिसाब से इसमें टिक कीजिएगा। टिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपसे पूछा जाएगा कि आप किस ग्राम पंचायत के अंतर्गत आते हैं, तो उस पर जब क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपका पंचायत शो करेगा, तो आपको यहाँ पर अपने पंचायत को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आपका वार्ड संख्या क्या है, तो आप अपना यहाँ पर वार्ड संख्या को फिल कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपसे यहाँ पर विलेज पूछा जाएगा कि आपका गांव का क्या नाम है, डाकघर कहाँ है, थाना कहाँ है, पिन कोड कहाँ है, तो ये डिटेल दोस्तों आपको फिल करना है। तो चलिए मैं फिल कर लेता हूँ।
जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने अपना ग्राम का नाम, डाकघर, थाना और पिन कोड मैंने फिल कर दिया है। तो आपको भी अपना सही सही जानकारी को फिल कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से पूछा जाएगा चूज फाइल, यानी कि आपको यहाँ पर अपना फ़ोटो अपलोड करना होगा। तो चलिए मैं चूज फाइल पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों जहाँ भी आपने अपने फ़ोटो को सेव किया हुआ तो आपको अपना फ़ोटो को ओपन कर लेना है, सिलेक्ट करना है और दोस्तों इसमें आपको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपका फ़ोटो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा, जैसा कि आप अभी देख रहे हैं। उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर आधार संख्या पूछा जा रहा है। इसमें दोस्तों स्टार नहीं है तो हम इसको नहीं देते हैं, अगर जो आप चाहें तो दे सकते हैं या फिर चाहें तो नहीं भी दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपसे पूछा जाएगा निवास का प्रकार, तो दोस्तों अगर जो आप अस्थायी हैं तो अस्थायी पर टिक कीजिए या फिर दोस्तों अस्थायी हैं तो अस्थायी पर टिक कीजिए। तो चलिए मैं अस्थायी हूँ तो इसलिए मैंने अस्थायी अस्थायी पर टिक कर दीजिए कर दिया है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर आप कुछ भी नहीं भरना है, सीधा नीचे आ जाना जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा यहाँ पर कैप्चा कोड, जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर अंक में लिखा हुआ है। सिंपल सा इस बॉक्स पर क्लिक करना है, जो अंक यहाँ पर लिखा हुआ है अपने कीबोर्ड से यहाँ पर सही सही जानकारी को, यानी कि जो भी लिखा हुआ है उसको सही सही टाइप कर देना। चलिए मैं टाइप कर देता हूँ, जैसा कि आप अभी यहाँ पर देख रहे हैं। टाइप करने के बाद दोस्तों नीचे में एक बटन मिलेगा आपको प्रोसीड करने का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ इस प्रकार से पॉपअप मैसेज आता है, तो यहाँ पर आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों यह नेक्स्ट पेज पर ले जाएगा, जैसा कि आप अभी देख सकते हैं। तो चलिए मैं थोड़ा सा इंतजार कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका नेक्स्ट पेज ओपन हो चुका है दोस्तों। तो इसमें दोस्तों सबसे पहले आपको ऊपर आ जाना है, जैसा कि आप अभी यहाँ पर देख रहे हैं। ऊपर आने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको अपना जानकारी को इसमें मिलाना होगा, क्योंकि जो भी जानकारी अगर जो आप फिल किए हैं वो जानकारी गलत है तो दोस्तों आपका निवास प्रमाण पत्र नहीं बनेगा। तो इसलिए दोस्तों जो भी जानकारी आपने फिल किया है वह सही सही होना चाहिए। तो एक बार आपको यहाँ से मिला लेना है कि जो भी जानकारी मेरा है वो सही सही है कि नहीं। उसके बाद मिलाने के बाद दोस्तों आप नीचे आएगा, अगर जो आपका सही रहेगा सब जानकारी तो आपको दोस्तों यहाँ पर अटैच वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। या फिर दोस्तों अगर जो आपको कहीं गलती हो जाता है तो यहाँ पर आपको एडिट पर क्लिक कर कर दोबारा से उसे आप सही कर सकते हैं। तो चलिए मैं अटैच वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये यहाँ पर एक दस्तावेज यानी कि डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोलेगा। तो इस पर दोस्तों जब आप सिलेक्ट पर क्लिक कीजिएगा तो देखिएगा इसमें काफ़ी सारा ऑप्शन मिलेगा। तो देखिए दोस्तों इसमें सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है आधार कार्ड। आधार कार्ड तो सही पा, पास होता है, तो इसलिए मैंने आधार कार्ड को सिलेक्ट किया है और चूज फाइल पर क्लिक करना है और आधार कार्ड को आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। अगर दोस्तों आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो देखिए इसमें काफ़ी सारा ऑप्शन है, जो भी जो भी आपके पास रहेगा अपलोड कर दीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक करना है। सेव पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। तो चलिए मैं थोड़ा सा इंतज़ार कर लेता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं कि यहाँ पर सारा डिटेल यहाँ पर मैंने आधार कार्ड को अपलोड किया, तो देखिए यहाँ पर आधार कार्ड भी अपलोड हो चुका है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों एक बार आप दोबारा से ऊपर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप चाहें तो एक बार दोबारा से अपनी डिटेल को एक बार मिला लीजिएगा, क्योंकि कहीं पर गलती हो, होगा दोस्तों तो बाद में आप ही को परेशानी होगा। इसलिए दोस्तों एक बार डिटेल को आप मिला लीजिए। मिलाने के बाद ये दोस्तों आप सबमिट पर क्लिक कीजिएगा। तो चलिए मैं दोबारा से एक बार अपने डिटेल को मिला लेता हूँ।
डिटेल को मिलाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका निवास प्रमाण पत्र यहाँ पर ऑनलाइन हो जाएगा और जो भी इसका रिसिप्ट निकलता है दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ यहाँ पर आपको शो करने लगेगा। नीचे आएगा दोस्तों, इसको आपको यहाँ पर बोलेगा एक्सपोर्ट पीडीएफ, इस पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। यह दोस्तों आपके कंप्यूटर में पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर यह रिसिप्ट सेव हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों यह जब बनेगा तो कैसे आप डाउनलोड कीजिएगा, चलिए मैं आपको समझा देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर आपको तिथि दिखाएगा कि जिस जिस डेट का आपने यह ऑनलाइन किया था वो डेट आपको यहाँ पर शो करेगा। और यहीं पर दोस्तों जब आप यहाँ पर आएगा तो देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर देखिए सेवा प्रदान करने की तिथि यहाँ पर आपको बोल रहा है। जो डेट यहाँ पर दिया हुआ है दोस्तों उसी डेट को आप जब इसको डाउनलोड कीजिएगा तो ही डाउनलोड होता है। तो लगभग दोस्तों ये इसमें बारह से पंद्रह दिन का समय लग जाएगा बनने में, तो उतना दिन दोस्तों आपको इंतज़ार कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों जब आपका टाइम पूरा जाएगा तो आपको यहाँ पर देख आवेदन संख्या मिल रहा है, यानी कि कुछ इस टाइप से आपका आवेदन संख्या रहेगा तो रहेगा दोस्तों। तो इसको सिंपल से आपको यहाँ से कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद दोस्तों दोबारा से आपको वही जो साइट आपने शुरू में खोला था उस पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। और देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको सर्टिफिकेट डाउनलोड करें, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस टाइप से इसका इंटरफेस खुलेगा। इसमें दोस्तों आपको अपने अपना एप्लीकेशन नंबर, आपका अपना नाम और यहाँ पर जो कैप्चा कोड यहाँ पर दिखा रहा है वो आपको फिल करना है। सर्टिफिकेट डाउनलोड पर क्लिक करना है तो आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड हो जाएगा। सर्टिफिकेट डाउनलोड दोस्तों जब आपका टाइम पूरा हो जाएगा तो ही आप डाउनलोड कीजिएगा तो डाउनलोड हो जाएगा, वरना आप बिना टाइम पूरा हुए कीजिएगा तो वह डाउनलोड नहीं होता है। तो चलिए दोस्तों आपने देखा कि आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप की मदद से कुछ इस टाइप से निवास प्रमाण पत्र घर बैठे डाउनलोड कर सकते हैं और ऑनलाइन भी कर सकते हैं दोस्तों। तो अगर दोस्तों यह वीडियो आपको ठीक लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि हम कंप्यूटर से इसी प्रकार से वीडियो बनाते रहते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।